आदरणीय अध्यक्ष महोदय, मैं इस सदन में उड़ीसा राज्य के भुवनेश्वर संसदीय क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करती हूँ। आज मैं उड़ीसा राज्य के एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे की तरफ आपका ध्यान आकर्षित करना चाहती हूँ। उड़ीसा राज्य में करीबन सत्रह हजार होमगार्ड कार्यरत हैं और हम सबको ज्ञात है कि पुलिस कर्मियों को आपातकालीन स्थिति में सहायता पहुंचाने के लिए होमगार्ड की नियुक्ति की जाती है। जैसा कि मैंने कहा, सत्रह हजार से ज़्यादा होमगार्ड्स हैं और आपको जानकर आश्चर्य होगा सर कि प्रतिदिन उन्हें सिर्फ तीन सौ रुपये भत्ते के रूप में मिलता है। Daily allowance is just 300 rupees for each of the home guards in Odisha and the number is 17,000.
उनका भी दिन रहेगा।
लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगी कि सुप्रीम कोर्ट ने करीबन कुछ साल पहले मार्च 2015 में एक आदेश दिया था, कहा था कि पुलिस कर्मियों को जो न्यूनतम भत्ता मिलता है, दैनिक भत्ता, वो होमगार्ड को मिलना चाहिए। लेकिन उस सुप्रीम कोर्ट के आदेश को माना नहीं गया है। उसके बाद Odisha home guards organisation high court गए और हाई कोर्ट ने रूलिंग दी कि पाँच सौ तैंतीस रुपये प्रतिदिन होमगार्ड को दैनिक भत्ते के रूप में दिए जाएंगे।
जी। डिमांड कीजिए।
लेकिन ये अभी तक हुआ नहीं है सर। मैं आपके माध्यम से
जी। हाँ।
मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को अनुरोध करना चाहूंगी कि इस कि इस दिशा में सर उड़ीसा राज्य सरकार से बातचीत करें और उड़ीसा होमगार्ड्स ऑर्गेनाइजेशन का जो डिमांड है, कि जो मांग है सर, उसकी पूर्ति की जाए।
श्री बी पी सरोज, श्री अप्पा बारने जी, अप्पा साहेब।
धन्यवाद।